Hello guys, welcome back to my channel. जैसे कि कल हम लोगों ने रीजनिंग का Inequality का टॉपिक किया था, तो आज उसी की क्लास की कंटिन्यूएशन है। आज उसके क्लास की पार्ट टू हम लोग सॉल्व करेंगे। मैंने बोला था ना कि एग्ज़ाम में क्वेश्चन कुछ इस फॉर्मेट में दिया हुआ रहता है, आप लोगों को पहले ऑप्शंस इसी तरीके से दिए हुए रहेंगे, ठीक है ना। आप लोग देख लीजिए इसमें क्या लिखा है। In this question a relationship between different elements is shown in the statement. Find the true conclusion from the given conclusion and the given answers. Okay, actually जो भी है ना, ये जो स्टेटमेंट है ये आप लोगों को लग रहा होगा कि ये इतना पढ़ने का ज़रूरत नहीं है, इसमें टिक कर देंगे हो जाएगा, <clears throat> पर प्लीज़ इसको रीड करिएगा, थोड़ा ही टाइम लगेगा, हार्डली आप लोगों के पाँच सेकेंड या रीड हो जाएगा, पर ये रीड करिएगा। कभी-कभी एग्जाम में which are not follows या फिर इसी में लिखा हुआ रहता है which are wrong, तो वो भी दिखा लिखा हुआ रहेगा, ठीक है ना। तो प्लीज़ उस सब चेक करके फिर आंसर करिएगा, ठीक है ना। और इसमें जो पांचों ऑप्शन दिया हुआ है ये सब भी आप लोग देख लीजिए, इसी पैटर्न के ही ऑप्शंस रहते हैं। तो बस यही है। अभी हम लोग पहले क्वेश्चन से आज के क्लास का श्री गणेश करते हैं। इसमें क्या है देखिए, पहला क्वेश्चन में दिया गया है स्टेटमेंट एक और उसके साथ कंक्लूजन, ठीक है ना। ये दोनों कंक्लूजन है। मैंने आप लोगों को आ, कल जो टेंट वाला स्टोरी सुनाया था ना शादी घर का, उसी के ऊपर में ये सॉल्व होगा, ठीक है। तो हम लोग पहले ही शादी घर वाला टेम्पलेट बना लेते हैं, यहाँ पे देख लीजिए। मैं आप लोगों की हेल्प के लिए बना रही हूँ। जब आप लोग प्रैक्टिस करते करते एकदम सीख जाओगे ना, माहिर हो जाओगे, तब आप लोगों की ये सब की हेल्प नहीं लगेगी, आप लोग ये खुद से ही सॉल्व कर लोगे, ठीक है। अभी देखिए हम लोगों के पास कंक्लूजन में क्या है, ओ से टी की ओर हम लोग जाएंगे। ओ से टी की ओर जाने के लिए हम लोगों को कहाँ कहाँ से जाना पड़ रहा है आप लोग देखिए। हम लोग के बीच में बोला है मतलब दूल्हा दुल्हन, ठीक है, और उसके बाद ग्रेटर देन और टी, ग्रेटर देन और टी, मतलब ये दोनों एक ही फैमिली से हो जाएंगे, ठीक है। इसका मतलब O is greater than T ये फॉलो होगा, ठीक है। नेक्स्ट वाला क्या है, बी से ए की ओर जाएंगे। बी से ए की ओर जाने के लिए कहाँ कहाँ से हम लोग को गुजरना पड़ेगा आप लोग देखिए। बी से ए की ओर जाने के लिए पहले तो हम लोग के पास ये लेस देन आया है, लेस देन इक्वल आया है, फिर एल है, फिर लेस देन है, मतलब ये दोनों चाचा की फैमिली सेम फैमिली से है, तो इन दोनों में बड़ा कौन, लेस देन, तो लेस देन होगा तो ये सही है, ठीक है। पर अगर इसमें अगर यहाँ पे दिया हुआ रहता है B is less than equal to A, तब ये गलत हो जाता है, क्योंकि इस फैमिली में बड़ा कौन है, चाचा बड़े हैं ना, तो चाचा ही वहाँ पे बीच में आएंगे। समझ में आया, ठीक है। अभी दूसरा क्वेश्चन में चलते हैं। तो इसमें क्या हो जाएगा, इसमें हो जाएगा बोथ फॉलोज, राइट। अभी देखते हैं दूसरे में, दूसरे में देखिए क्या है, दूसरा वाला क्वेश्चन में क्या बोला गया है।
ये जो टेबल है इसी का हेल्प हम लोग यहाँ पे भी लेंगे, ठीक है ना। तो बार बार टेबल बनाने का ज़रूरत है नहीं। इस पेज में यहीं पे एक जगह में बना लिए हैं, अगर दूसरा पेज हो जाता है तब वहाँ पे बना लेंगे आप लोगों की हेल्प के लिए, ठीक है ना। अभी आप लोग देख लीजिए, <clears throat> यही हम लोग फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। इसमें क्या है देखिए, इसमें बोला गया है ए से ई की ओर जाते हुए, देखिए हम लोग को कहाँ से जाना पड़ रहा है। ये यहाँ पे बीच में लेस देन इक्वल है, फिर लेस देन इक्वल है, फिर इक्वल है, बाद फिर लेस देन इक्वल है। इसका मतलब क्या है, आइदर ए तो मतलब इससे हम लोगों को क्या पता लग रहा है कि ये तो ई से लेस देन इक्वल में, राइट, पर ये ऑप्शन में नहीं है। ऑप्शन में कैसे दिया हुआ है देखिए, A is less than E है, A is equal to E है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये ई से छोटा भी हो सकता है, ए ई से इक्वल भी हो सकता है, पर यहाँ पे हम लोग बोथ नहीं लिख सकते। क्यों, हम लोग क्या बोल रहे हैं, या तो ए ई से छोटा होगा या तो ए बराबर होगा। ये या तो है ना, <clears throat> इसका मतलब ही हो जाएगा ये आइदर का केस हो गया। समझ में आया? जब भी वो टर्म हम लोगों के अंदर आ जाएगा ना कि या तो ई से छोटा है या तो ए ई का बराबर है, तो उसी जगह हम लोग आइदर और लेंगे, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे कौन सा ऑप्शन होगा, ऑप्शन थ्री होगा, राइट। इसमें क्या हो रहा था, ऑप्शन नंबर फाइव हो रहा था, ठीक है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखिए, इसमें क्या है, एम से एन की तरफ हम लोग जा रहे हैं, जा रहे हैं तो सही है, पर देखिए यहाँ पे क्या है, हम लोग लिख लेते हैं, ठीक है ना। M is less than U है, यहाँ से हम लोग देख सकते हैं। अभी यू एन से कनेक्टेड है, इसीलिए हम लोग ऐसे लिखे हैं ना। फिर आर है, फिर R is less than equal to N है, ठीक है। अभी देखिए ये लेस लेस फिर लेस देन इक्वल, ये सभी एक ही फैमिली से है और इस फैमिली का सबसे बड़ा मेंबर कौन, लेस देन। इसका मतलब M is less than N है, तो ये सही है, ठीक है, ये तो हम समझ गए। अभी दूसरा चीज़ क्या है, ये वाला कंडीशन के लिए देखिए, जे है, उसके बाद यू होगा, फिर यू से लेस देन आर. अभी देखिए ये जो ग्रेटर है और यू है, ये दोनों सेम फैमिली से नहीं है ना, तो फिर ये वाला फॉलो नहीं हो पाएगा। तो फिर क्या लिखेंगे, ओनली वन फॉलोज, राइट।
अभी नेक्स्ट वाला देखिए। <clears throat> नेक्स्ट वाला में क्या है, आप लोग देख सकते हो। अच्छा, यहाँ पे फिर हम लोग वापस एक टेबल बना लेते हैं आप लोगों के लिए। आप लोग कोशिश करिए कि बिना टेबल आप लोग कर पाए, इतना प्रैक्टिस कर ले, ठीक है ना। अभी देखिए क्या है, इसमें है के इज़ ग्रेटर देन एल। अच्छा, हम लोग के से ओ की तरफ जा रहे हैं, बीच में ग्रेटर है, ग्रेटर इक्वल है, फिर ग्रेटर है, फिर ग्रेटर है। इसका मतलब ये सब एक ही फैमिली से हैं और बड़ा कौन है, ग्रेटर। तो के से जा रहे हैं ना, तो के के साइड में खुला मुंह, K is greater than O, ये वाला फॉलो हो गया, हो गया। फिर बीच में देखेंगे एन से, एन से एल की तरफ जा रहा है। देखिए एन के तरफ में क्या है, लेस है, फिर एम है तो लेस इक्वल है। इन दोनों में बढ़ा कौन, लेस देन। पर यहाँ पे ऑप्शन में क्या दिया हुआ है, N is less than equal to L, मतलब ये वाला कंडीशन फॉलो नहीं हो पाएगा। इसमें क्या लिख सकते हैं, ओनली वन फॉलोज, ठीक है। अभी नेक्स्ट वाला स्टेटमेंट देखिए, इसमें क्या है, हम्म, अच्छा ये वाला हम लोग अगर यहाँ पे N is less than L होता, सॉरी हाँ, N is less than L होता तब हम लोग बोल सकते कि ये फॉलो होगा, पर यहाँ पे N is less than equal to L है ना, तो इसीलिए हम लोग नहीं बोल सकते कि ये फॉलो होगा। नेक्स्ट वाला स्टेटमेंट में हम लोग जाएंगे। अभी देखिए नेक्स्ट वाला स्टेटमेंट में क्या बोला गया है। पहले तो हम लोग बी से टी की तरफ जा रहे हैं, ठीक है ना। बी और टी को कनेक्ट करने वाला एक ही इंसान है यहाँ पे, वो है सी, राइट। तो देखिए हम लोग वैसे ही इसको लिख लेते हैं, तो फिर हम लोगों के लिए हेल्प हो जाएगी। अभी बी से टी की तरफ जाते हुए हम लोगों को कहाँ कहाँ से गुजरना पड़ रहा है देखिए। B is greater than equal to E, मतलब बीच में ग्रेटर इक्वल है, फिर इक्वल है, फिर ग्रेटर इक्वल है। ये सब तो ठीक है, हम लोग इसको एक ही फैमिली में ले सकते हैं, ये, ये तीनों को एक फैमिली में ले सकते हैं, ठीक है ना। पर प्रॉब्लम कहाँ है, C is less than T, मतलब ये तो दूसरा फैमिली से आ गया, तो फिर ये बीच में ये हो गया ना, तो ये कंडीशन फॉलो नहीं हो पाएगा, ठीक है, ये तो नहीं हो पाएगा। अभी इसमें क्या है, नेक्स्ट देखिए, इसमें बोला गया है, तो फिर इसमें हम लोग क्या ऑप्शन लेंगे, इसमें हम लोग ऑप्शन लेंगे नॉन फॉलोज या फिर नाइदर वन फॉलोज और टू फॉलोज, वही हम लोगों का आंसर हो जाएगा। बस ऐसे ही इसको सॉल्व करना है और ये बहुत डिफ़िकल्ट टॉपिक तो है नहीं, तो थोड़ा प्रैक्टिस ज़रूरी है, इसमें आप लोगों की स्पीड बढ़ने लगेगी। बस आज के क्लास इतना ही। Thank you guys, please इस चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और वो जो बेल आइकन है उसको हिट करना ना भूलें। और प्लीज़ क्लास को अच्छे से फॉलो करिए, प्रैक्टिस करिए। Thank you.